नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। चीन को भाई साहब असली सबक जो है ना पेरिस ओलंपिक में, वो भारतीय खिलाड़ी दिखा रहे हैं। असली सबक भारतीय खिलाड़ी सिखा रहे हैं भाई साहब चीन को। आप पहले मनु भाकर की बात कर लीजिए। जब मनु भाकर ने 10 मीटर एयर पिस्टल में मेडल जीता था रजत पदक, तब उन्होंने चीन के खिलाड़ियों को पीछे छोड़ा था, आपको याद होगा। चीन के खिलाड़ी पांचवें छठे नंबर पर रहे थे उस वक्त। मनु भाकर की तारीफ हुई थी क्योंकि चीन पहली बार ऐसा हुआ था जब निशानेबाजी में चीन पीछे रही थी, क्योंकि उससे पहले भारतीय खिलाड़ियों का यह मेडल बारह साल का इंतजार करना पड़ा था। और अब चीन के खिलाड़ियों को सबक सिखा दिया है लक्ष्य सेन ने। सैल्यूट है यार, पेरिस ओलंपिक में जिस तरीके से खिलाड़ियों का दबदबा रहा भारतीय खिलाड़ियों का, और चीन को जिस तरीके से पछाड़ रहे हैं, चीन के खिलाड़ियों को अगर सबसे ज्यादा किसी ने सबक सिखाया है तो वो भारतीय खिलाड़ी हैं। अब लक्ष्य सेन, कमाल कर दिया इस खिलाड़ी ने, कमाल कर दिया। पुरुष सिंगल बैडमिंटन में इस खिलाड़ी ने चीन के खिलाड़ी को पीछे करके भाई साहब कमाल की परफॉर्मेंस करके ऐतिहासिक कारनामा कर दिया है। अब क्या जानकारी एक बार देख लीजिए, लक्ष्य सेन ने कौन सा इतिहास रचा है उसके बारे में, लक्ष्य सेन की कामयाबी के बारे में बात करेंगे। दरअसल लक्ष्य सेन पेरिस ओलंपिक की पुरुष सिंगल स्पर्धा के सेमीफाइनल में पहुंच गए हैं। उन्होंने चीनी ताइपे के चोउ टिन चेन को 19-21, 21-15, 21-12 से हराकर ऐतिहासिक कारनामा रच दिया है। उनसे पहले ओलंपिक के इतिहास में, सोचिएगा, गौर से देखिएगा, उनसे पहले ओलंपिक के इतिहास में कोई भारतीय पुरुष सिंगल के सेमीफाइनल तक नहीं पहुंच पाया था। यह कितना बड़ा कारनामा है लक्ष्य सेन का, इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। उन्होंने हराया किसको? चीनी को, चीनी को हराया है। बताते चले कि Olympics 2024 में अब लक्ष्य सेन ही बैडमिंटन में भारत की आखिरी पदक की उम्मीद बचे हैं और वो पदक पक्का करने से महज एक कदम दूर हैं, बस एक कदम दूर हैं लक्ष्य सेन। यार दिल दिल जीत लिया लक्ष्य सेन ने। 128 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है लक्ष्य सेन ने, 128 साल का। मतलब अभी तक कोई भी भारतीय खिलाड़ी पुरुष सिंगल में ओलंपिक में सेमीफाइनल में जगह नहीं बना पाया था। सोचेगा कितना बड़ा कारनामा यार इस लड़के ने करके दिखाया है, और वो भी चीनी खिलाड़ी को हराने का जो मजा है ना वो यार कुछ और ही है। मतलब जीत एक तरफ है, लेकिन चीनी खिलाड़ी को हराकर जीत दर्ज करना यह अलग बात होती है, क्योंकि मनु भाकर ने एक काम करके दिखाया, अब लक्ष्य सेन ने एक काम करके दिखाया, चीनी खिलाड़ी को पीछे छोड़ दिया, कहा कि जाओ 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 पिछले गेट से जाओ भाई साहब, आपके लिए यहां पर पेरिस ओलंपिक में कोई जगह नहीं है, हम आगे जाएंगे, हम भारत का झंडा फहराएंगे। यह है भारतीय खिलाड़ियों की करामात। जाहिर तौर पर लक्ष्य सेन की तारीफ हो रही है, जिस तरीके से बैडमिंटन में लक्ष्य सेन ने कमाल कर दिया है, 128 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है।
आपका लक्ष्य सेन की इस जीत पर क्या कहना है और क्या आपको लगता है कि यह खिलाड़ी भारत को पहला गोल्ड मेडल जिताएगा? कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर करिए, क्योंकि पेरिस ओलंपिक की लगातार जानकारी मिलती रहेंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। Thank you very much.